तो गाइस आज की वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दूं कि आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होने वाली है। आज की वीडियो के अंदर हम minecraft के काफ़ी सारे मिस्ट्रीज और मिथ के बारे में देखने वाले हैं, जैसे कि minecraft का ऐसा वर्जन जिसके अंदर स्टीव के ऊपर सर ही नहीं होता, और ऐसी पोर्टल जिसके अंदर जाते ही minecraft के अंदर के डिफरेंट टाइप के डायमेंशन खुल जाते हैं। तो इसलिए आज का वीडियो अपनी रिस्क पे देखना। तो let's begin. लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मुझे अपने सूत्रों से पता चला है कि आप में से सिर्फ दस परसेंट लोगों ने ही चैनल को सब्सक्राइब करके रखा है, और अगर आप वो नब्बे परसेंट लोगों में से हो जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करके रखा है ब्रो, तो क्या कर रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और भी अमेजिंग अमेजिंग वीडियो आने वाली है। और यार आज के वीडियो का लाइक एम होगा हंड्रेड लाइक, तो कंप्लीट कर देना। एरर फोर ट्वेंटी टू ये minecraft का स्नैपशॉट अपडेट था जिसके minecraft ने इतने सारी स्केरी और मिस्टीरियस चीज़ें देखी जिसकी वजह से इसे बैन करना पड़ा, लेकिन हमने इसे ढूंढ के इसे फाइनली इंस्टॉल कर दिया है। चलो हमने इंस्टॉल तो कर दिया है, अभी चलो देखते हैं। ओ भाई यार ये स्क्रीन कैसे बगी है इसकी, इसके अंदर तो कितने सारे बग और ग्लिच लग रहे हैं, और हम किसी भी बटन पे क्लिक करती हो तो फ्लिकर करने लग जाता है। और ये इसकी स्क्रीन स्क्रीन तो देखो ये कैसी डिफरेंट टाइप की लग रही है। चलो अपना नया नया वर्ड क्रिएट कर देते हैं, इसका नाम एरर फोर ट्वेंटी टू रख देते हैं। चलो अभी स्टार्ट कर देते हैं। यार ये वर्ड भी कितना ओल्ड वर्जन लग रहा है। अरे यार वो वर्ड को छोड़ो और हम हमारे हार्ट की तरफ देखो, और ये हमारा हार्ट और हंगर बार कैसे फ्लिकर कर रहे हैं। अरे यार चलो इस वर्ड के अंदर वैसे भी काफ़ी क्रिपी चीज़ें दिखने को मिल रही है। चलो अभी चलते हैं थोड़ा सामने। ओ भाई ये सामने क्या हो रहा है? ओ भाई ये क्या उड़ रहा है? चलो जल्दी से उसके पास जाके देखता हूँ ये क्या हो रहा है। वेट ये क्या हो गया? अरे हमारे कैरेक्टर का तो सर ही नहीं है। अरे यार ये अभी ये क्या ग्लिच है? अरे यार ये minecraft तो सच में काफ़ी हॉरर लग रहा है। अरे यार चलो जल्दी से सामने जाके देखते हैं वहाँ पे क्या हुआ था। वैसे भी minecraft को मुझे खेलना मतलब ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा क्योंकि इसके अंदर काफ़ी डरावनी चीज़ें हो रही है। अरे यार ये देखो ऐसे कैक्टस हवा के अंदर कभी उड़ते हैं क्या? इसलिए मुझे तो लगता है ये गेम क्विट करना ही अच्छा रहेगा। चलो जल्दी से यहाँ पे कैक्टस से टच होकर मर जाता हूँ। मर जा यार जल्दी से, ये तो मर गया। चलो मर गए हम। अरे अभी जल्दी से क्विट कर दे। ओ भाई यहाँ पे तो क्विट करने का ऑप्शन ही नहीं आ रहा, अब मैं बंद कैसे करूँ यार? अभी तो मुझे स्विच ऑफ करना पड़ेगा।
मुझे अपने
फ़ोन को पूरा रिस्टार्ट करना पड़ा इस वर्जन को डिलीट करने के लिए। आप अगर minecraft को काफ़ी समय से खेलते हो तो आपको ये इसकी जगह याद ही होगी। क्यों नहीं याद होगी? क्योंकि ये minecraft के काफ़ी समय तक लोडिंग स्क्रीन थी और ये इसका सीड हमने फाइनली फाइंड कर दिया है। ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, आप इस सीड को लगा के इस minecraft के वर्ड का एक्सेस ले सकते हो। इस सीड को फाइंड करने के लिए काफ़ी मेहनत लगी है, तो इस वीडियो लिए इस वीडियो को एक लाइक कर देना। हॉरर वीडियो की बात और कर्स सीड के बारे में ना बात करें तो ये हो ही नहीं सकता। Eighteen point W zero six A इस स्नैपशॉट के अंदर आपको किसी भी वर्ड के अंदर ऐसे नॉर्मल पेड़ दिखेंगे जिसके बाजू में ऐसे पेड़ होंगे जिस जो कि पूरे उल्टे और ऊपर से नीचे तक जाते हैं और नीचे से उसकी टहनियाँ निकली हुई होती है। लेकिन ये minecraft का बग हो सकता है, नहीं तो minecraft ने इसके कोडिंग में थोड़ी ध्यान नहीं दिया और minecraft ने इस कोडिंग के अंदर थोड़ी सी प्रॉब्लम आने की वजह से ये पेड़ ऐसे उल्टे हो गई। लेकिन minecraft ये कभी कभी जानबूझ के भी करता है।
minecraft के snapshot twenty W fourteen infinite के अंदर अगर तुम किसी भी वर्ड को जनरेट करोगे और उसके अंदर एक नेदर पोर्टल बनाओगे और तुम उसके नेदर पोर्टल के अंदर कोई भी एक बुक एंड क्विल के अंदर कुछ भी लिख के डालोगे तो एक नया ही डायमेंशन खुल जाएगा। और उस डायमेंशन के अंदर जाते ही आप एक बार के लिए रोई रो ही पड़ोगे, क्योंकि ये डायमेंशन दिखने में इतना खतरनाक लगता है। और ये सिर्फ एक ही डायमेंशन नहीं है जिसके अंदर आप जा सकते हो। अगर आप minecraft में वो बुक एंड क्विल के अंदर कुछ भी लिखते हो और उसके अंदर डालते हो तो आपको ये लिए एक नया डायमेंशन खुल जाएगा। जैसे कि अगर आप minecraft के वो बुक वन किल के अंदर ब्रिजेस लिखते हो तो आप उसके अंदर डालते ही आपके लिए एक नया ब्रिज वाला डायमेंशन खुल जाएगा। और इस पर मिस्टर बीस्ट ने एक अपना सेपरेट वीडियो ही बनाया था, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक था। लेकिन ये एक वन अप्रैल का अपडेट था, इसलिए आप ही सोच ही सकते हो ये अपडेट कैसा था, लेकिन काफ़ी खतरनाक था। minecraft पॉकेट एडिशन जिसके अंदर काफ़ी कम ही ग्लिच होती है, लेकिन ग्लिच होती है तो काफ़ी ज़्यादा हटके ग्लिच होती है। लेकिन आपने कभी इस जावा के अंदर इस सीड पे जाके देखा है जहाँ पे फुल्ली एक्टिवेटेड पोर्टल मिलती है? वैसे ही हमारे बेडरॉक एडिशन के अंदर इस सीड के इस कोऑर्डिनेट पे होती है। बट जब भी कोई बेडरॉक के अंदर कोई ग्लिच आता है तो वो नॉर्मल से काफ़ी ज़्यादा हटके ग्लिच आता है। ये पोर्टल से हमें थोड़ा सा आगे जाके इस कॉर्नर पर आना है और इस कॉर्नर पर आते ही हमें दिखेगा कि यहाँ से नीचे जाते ही हमें एक और चीज़ दिखेगी, जो कि यहाँ पर एक और पोर्टल है जो कि नॉर्मली हो ही नहीं सकता। चलो तो ओके, आज के लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो गई, तो वीडियो को लाइक कर देना। मिलते किसी और।